जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel shorthand research centre में। देखिए आज हम अभ्यास-19 को पढ़ने वाले हैं। अभ्यास-19 में 1 से लेकर के 6 क्रम संख्या तक आपके संकेत लिपि में शब्दों को बनाया गया है, ठीक है, उसका हम हिंदी में अनुवाद करेंगे। और 7 से लेकर के 11 तक कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं जो कि संकेत लिपि में लिखे गए हैं, उनको हमें हिंदी में अनुवाद करना है, ठीक है। तो चलिए आज हम इसको कर लेते हैं। तो पहले क्रम संख्या से चलते हैं। पहला क्रम संख्या देखिए, थोड़ा सा हम तेज चलेंगे इस अभ्यास को क्योंकि अभ्यास थोड़ा सा लंबा है और इसको अगर धीमे चलेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा बन जाएगा, ठीक है। और चूँकि हमने देखिए स, श और ज वृत्त मात्रा कैसे लगानी है और सारी चीज़ें आपको बताई दी हैं, ठीक। आप इसको मेरे समझ से इसको अभ्यास किए होंगे बुक से, उसका मिलान कर लें, जिन्होंने अभ्यास किया जिन्होंने अभ्यास नहीं किया उसको ध्यान से देखते चलेंगे, ठीक है। चलिए तो क्रम संख्या 1 से चलते हैं। पहला शब्द लेते हैं। देखिए सर्कल बना हुआ है सवृत्त, उसके बाद जय, मोटी रेखा है ना डार्क में, तो क्या हो जाएगा सज, ठीक। दूसरा है स है, ठीक, उसके बाद ए की मात्रा लगी हुई है, व्यंजन के पहले है तो सवृत्त की ही मात्रा इस पे आएगी, ठीक है। तो से उसके बाद जय, सेज हो जाएगा। यहाँ पे देखिए जय स जस हो गया, स च सच हो गया, स और त सत हो गया, सन सवृत और न से सन हो गया, फिर न और स नस हो गया, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद सवृत्त फ, प को काटा है, सॉरी ब को काटा है, डार्क है ना, ब को काटा है तो भ हो गया, आ की मात्रा हो गई तो क्या हो गया सभा, सभा हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे सवृत्त पे इधर मात्रा, जो व्यंजन के पहले आएगा तो सवृत्त की मात्रा पड़ी जाएगी, तो स पे ओ की मात्रा है तो शोभा, ये हो जाएगा आपका शोभा। फिर उसके बाद देखिए त पे आ की मात्रा तास, तास हो गया। फिर उसके बाद स पे आ की मात्रा लगी हुई है व्यंजन के पहले, सा हो गया, द को काटा है ध, उ की मात्रा साधु। फिर देखिए सीधा, बड़ी की मात्रा लगी है ना स पे, तो ये सीधा हो गया, ठीक है। ये ब है, ब पे आ की मात्रा बा, उसके बाद स बास, फिर म पे आ की मात्रा मा स मास, ठीक है। उसके बाद देखिए श क ल शकल, तो आप जानते हैं शकल में बड़ा श है, शकल हो गया। फिर उसके बाद क्या है स ज, फिर म को काटा है तो न हो गया, आ की मात्रा सजना।
सजना हो गया। उसके बाद स, फिर ता पे ई की मात्रा लगा है, सती हो गया। यहाँ पे देखिए ता के पहले है तो स पे मात्रा आएगी तो सी हो जाएगा। उसके बाद ता पे आ की मात्रा लगी हुई है तो सीता हो जाएगा। ठीक है, ये देखिए स हो गया, त हो गया, सत प थ, सतपथ। ठीक, उसके बाद देखिए श है तो शासन, स पे आ की मात्रा, शा स न, शासन हो गया। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। अगला देखते हैं, चौथा है स फ, उसके बाद ल, सफल हो गया। यहाँ पे देखिए ह पे हल्के बिंदु के साथ बीच में लगा हुआ है तो क्या हो जाएगा, औ की मात्रा है, हौ स का वृत्त हो गया, ल पे आ की मात्रा, क्या हो जाएगा, हौसला, है ना। हल्के बिंदु के साथ यहाँ पे मात्रा लगी है तो क्या हो जाएगा, हौसला। ठीक है, पहले स्थान पे होता तो आय, दूसरे स्थान पे है औ, और तीसरे स्थान पे होता तो छोटी की मात्रा आय औ ई। ठीक है, यहाँ पे देखिए ब पे आ की मात्रा, बा स फिर न, भाषण। फिर देखिए स न पे आ की मात्रा लगा है, ना त न, सनातन हो गया। फिर देखिए ट हो गया, स का वृत्त है, फिर र नीचे वाला, टसर। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। कोई दिक्कत होगी तो कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट कर दीजिएगा, बताते चलेंगे। फिर उसके बाद क पे देखिए औ की मात्रा लगी हल्के बिंदु के साथ, है ना, तो क्या हो जाएगा, कौ। फिर यहाँ पे देखिए सवृत्त है, सवृत्त पे यहाँ पे देखिए क के पहले ई की मात्रा है तो व्यंजन के पहले जो मात्रा आएगी वो सवृत्त के बाद का व्यंजन के पहले मात्रा है ना, तो स पे ही मात्रा आएगी, कौ हो जाएगा। यहाँ पे छोटी की मात्रा है तो शिक, कौशिक। देखिए स पे छोटी की मात्रा हो गई तो कौशिक हो गया। क मौसम, इसी प्रकार से मौ स म, मौसम हो गया। यहाँ देखिए ज पे आ की मात्रा लगी है, जा, यहाँ सवृत्त है और ये स के पहले उ की मात्रा है तो सवृत्त पे ये मात्रा आएगी, सु और स, जासूस। ठीक है, फिर यहाँ देखिए ये क्या लिखा है, गुसल, है ना, क्योंकि ग फिर यहाँ सवृत्त है ना, तो इसकी मात्रा तो यहाँ जाएगी नहीं। अब ग जैसे यहाँ सवृत्त नहीं होता तो ये गुसल कैसे लिखा जाता, इस प्रकार से लिखा जाता, जैसे सवृत्त हटाइए तो ग पे उ की मात्रा यहाँ लगती है ना, लेकिन अब यहाँ पे जब बीच में सवृत्त आपका लगा हुआ है तो यहाँ जब मात्रा लगाएंगे तो ये सवृत्त पे मात्रा आएगी, है ना, आपको पढ़ाए थे, कंफ्यूज मत होइएगा। तो इसलिए यहाँ पे तीसरे स्थान की मात्रा ग पे यही लगेगा, ठीक है। तो गु हो गया, स हो गया और ल, गुसल, ठीक है। अब देखिए र फिर स पे उ की मात्रा लगी है, ठीक है ना, ल के पहले तीसरे स्थान पे रसूल, क्या हो गया, रसूल। अब यहाँ पे देखिए छठा है, छठा क्या है, ज ल द, ठीक, स पे आ की मात्रा, सा ज। अब ये शब्द सही नहीं है, शब्द सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देखिए ज ल द सा ज, तो आप जानते हैं जलद साज नहीं होता है, जल्द साज होता है, है ना। तो ये इसको इसी प्रकार से मतलब यही कहते हैं कि मतलब संकेत लिपि में जो लिखिए उसको फिर अनुवाद करिए तो हिंदी का शुद्ध शब्द लिखिए, जल्द साज, क्या हो गया, जल्द साज, है ना। ये क्या है, त पे ए की मात्रा है, ते, उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, ते, अब ये स श और ज वृत्त है, ध पे आ की मात्रा, धा र, क्या हो जाएगा, तेज धार तो होगा नहीं, तेज धार, तेज धार, है ना, यहाँ तेज धार हो जाएगा, तेज धार हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दास्तान, दास्तान लिखा है ना, द पे आ की मात्रा, फिर सवृत्त, फिर त पे आ की मात्रा, फिर न, दास्तान हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए तीसरा, फिर वही बीच में सवृत्त आया तो त पे ई की मात्रा जो तीसरे स्थान की यहीं पे आएगी, तीसरे स्थान पे, तो त पे ई की मात्रा होगी, ठीक है, सवृत्त हो गया। और यहाँ पे र के बाद आया है मात्रा, है ना, तो र पे आ की मात्रा लगेगा, तो ती तीसरे स्थान की मात्रा यहाँ आ जाएगी, यहाँ तो लगेगा नहीं क्योंकि बीच में सवृत्त है, ठीक है। तो देखिए अगर तीर लिखते, तीर लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, इस प्रकार से लिखेंगे, आप जानते हैं त पे जो तीसरे स्थान की मात्रा अगले व्यंजन के पहले तीसरे स्थान पे आती है, है ना। लेकिन यहाँ पे सवृत्त लग गया है बीच में, यहाँ सवृत्त आया है, तो ये अगर र के पहले जो मात्रा लगाएंगे वो सब सवृत्त की ही मात्रा यहाँ पे लगेगी, ना कि त की। तो इसीलिए जब अगर बीच में सवृत्त है तो तीसरे स्थान की मात्रा यहीं आएगी, त पे ही आएगी, ठीक है ना। तो यहाँ इसीलिए हो गया ती, फिर स, फिर र पे आ की मात्रा, तीसरा, ठीक है ना। कोई दिक्कत होगा तो कमेंट में पूछिएगा।
अब यहाँ देखिए त हो गया, फिर स वृत्त, फिर ल पे आ की मात्रा, क्या हो गया? तसला। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए सातवां देखिए, कुछ एक सेंटेंस दिया गया है जिसको आपको हिंदी में अनुवाद करना है। इसमें शब्द चिन्ह भी दिए गए हैं जो कि आपको पहले पढ़ाया जा चुका है। अगर आपने शब्द चिन्ह को ध्यान से पढ़ा होगा, है ना, याद किया होगा, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक, तो चलिए इसको भी अनुवाद कर लेते हैं। ये किसका शब्द चिन्ह है? तुमने। ठीक, ये पढ़ाया गया है तुमने, ये अभी पढ़ाया है पिछले वीडियो में। किस लिए, तुमने किस लिए, ये किसका है? संपूर्ण। संपूर्ण, ये लाइन काट के है तो क्या हो जाएगा? सबक। इसके लिए हम आपको पहले जब शब्द चिन्ह पढ़ा रहे थे तो आपको बताया ना कि ये अभ्यास दिया हुआ है, पीछे आपका आपने पढ़ा हुआ है, आपको दिया गया था शब्द चिन्ह, इसलिए अभ्यास में यहाँ सबक शब्द आ गया तो हम यहाँ पे चेंज कर रहे हैं। ये सबक ऐसा शब्द है जो आपको किसी भी सेंटेंस में बार बार नहीं आता है, इसलिए मैंने आपको कहा था कि इसको शब्द चिन्ह को अगर आपको नहीं याद हो रहा है, नहीं कोई दिक्कत है तो इसमें फंसिए नहीं, इसको पूरा बनाइए, जिनको याद हो जा रहा है कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, तुमने किस लिए संपूर्ण सबक नहीं, ये नहीं का शब्द चिन्ह है, है ना, नहीं याद, ये लाइन पे है किया, ये किया का शब्द चिन्ह है, पूर्ण विराम हो गया, क्रॉस का पूर्ण विराम। ठीक, अगर ये आपने याद किया होगा अच्छे से तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। अब यहाँ पे देखिए तुम, ये तुम का ही शब्द चिन्ह है, तुम, ये लाइन पे किस, तुम किस। अब ये यहाँ देखिए ये डार्क है ना, यहाँ पे देखिए हल्का था तो संपूर्ण था, ये डार्क हो गया तो संबंध हो गया, संबंध का शब्द चिन्ह है। अब यहाँ पे देखिए मैं इस प्रकार से है, लेकिन हमने पढ़ाया आपको इस प्रकार से, इसलिए ब्रैकेट में हमने इसको भी दिया है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी। आप उस और मैं में कंफ्यूज होते, लेकिन ये शब्द चिन्ह देख करके जो मैंने बताया आपको कंफर्म हो गया। तुम किस संबंध में, यह का शब्द चिन्ह है ये, यह, फिर बात, ये क र हो गया, कर र, हे पे एक, ह पे एक ही मात्रा है, रहे। अब देखिए हो है और हो का शब्द चिन्ह यहाँ पे एक ही दिया है, लेकिन यहाँ पे हमने अलग किया है तो इसको ब्रैकेट में मैंने बना दिया है ना, लाइन के ऊपर है और लाइन पे हो।
हो गया, ठीक। यहाँ पे देखिए नौवां क्या है, सर्दी, स हो गया, र हो गया और द पे बड़ी की मात्रा हो गई। सर्दी, के का सब चिन्ह है, के, यहाँ लाइन काट के द है तो दिन हो गया, है ना। आपको मैंने बताया है, एक व्यूअर ने कमेंट में पूछा था कि दिन उनका शब्द चिन्ह थोड़ा सा दिक्कत हो रही है इनको, तो मैंने बताया था ना आप इसको भी इस तरह से कर सकते हैं, लेकिन जब आप लिखेंगे, ये तो बुक का दिया हुआ है तो इसको जैसे बुक में दिया हुआ है उस तरह से लिख करके आप इसको अनुवाद करेंगे, ठीक है। जब आपके ऊपर आएगा, जब आपको डिक्टेशन बोला जाएगा तो दिन को आप इस प्रकार से भी बना करके इसको समझ सकते हैं, ठीक। सर्दी के दिन कैसे, है ना, लाइन के ऊपर है ना, तो कैसे आराम, आ हो गया, रपया की मात्रा में आराम। अब यहाँ पे देखिए से का सब चिन्ह ये है, लेकिन हमने इस तरह से बताया है, इस तरह से आप बनाएंगे तो को और से में कंफ्यूज नहीं होंगे। इस तरह से को का भी शब्द चिन्ह बनता है, तो से से यहाँ कंफर्म हो गया, से है। सर्दी के दिन कैसे आराम से कटते, कटते, कटते। अब यहाँ देखिए हैं का शब्द चिन्ह इस प्रकार से बनाया है बुक में, लेकिन मैंने इसको उल्टा करके हैं और लाइन पे अगर आ जाएगा तो हूँ, ठीक है, तो यहाँ लाइन के ऊपर है तो हैं। इस प्रकार से ऐसे ही आप इसको जल्दी से कर सकते हैं, इसीलिए मैंने इसको अलग किया है। सर्दी के दिन कैसे आराम से कटते हैं, ठीक है। इस को का शब्द चिन्ह है तो इसी में जोड़ देंगे, इसको सब, सब, यहाँ देखिए लोग, इसको सब लोग समझते, समझते हैं। ये बनाया ना, ये सब चिन्ह मैंने पढ़ा है आपको, इसको सब लोग समझते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए ग डार्क है, ग र मी, गर्मी के दिन, लाइन काट के द है तो दिन हो गया। मे का शब्द चिन्ह है, मे क स और ट, तो क्या हो गया, कष्ट, कष्ट। ये होता का शब्द चिन्ह बताया आपको, होता है, ठीक है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम होगी, कहीं कोई कंफ्यूजन होगी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, बताया जाएगा उसको, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, 10वां देखिए, इस, ये इसका शब्द चिन्ह है ना, इस, ये समय का शब्द चिन्ह लाइन पे, इस समय यहाँ देखिए सवृत्त बड़ा है, थोड़ा बड़ा बनाया गया है ना सवृत्त, तो इसी में क्या हो गया स ह और ब, तो यहाँ ये सब चिन्ह है साहब, है ना, साहब का सब चिन्ह है। इस समय आपको पढ़ाए थे, इस समय साहब लोग, ल पे ओ की मात्रा हो गई, इस समय साहब लोग। अब यहाँ देखिए पहले का सब चिन्ह है ना, तो बड़ा बड़े बड़े में आप कंफ्यूज होते, इसलिए मैंने इसको बताया था। तो यहाँ पे देखिए कंफर्म है, इस समय लोग, ठीक, पहले प हो गया, ह हो गया और र को काट दिया है तो ड़ हो गया और ह पे आ की मात्रा है, तो क्या हो गया पहाड़ पर, ये पर का सब चिन्ह है। जाते, यहाँ पे देखिए उल्टा करके बना दिया है छोटा सा, तो हैं कंफर्म है। इस समय साहब लोग पहले पहाड़ पर जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इसका सब चिन्ह फिर का का है, इसका सबब, इसका सबब यह है कि, ये सब सब चिन्ह है, वे भी इसके सब चिन्ह है। इस समय साहब लोग पहले पहाड़ पर जाते हैं, इसका सबब यह है कि वे, अब ये देखिए समान समाना, ठीक है ना, ये सब चिन्ह दिया गया है ना, तो सामने के लिए मैंने आपको यहाँ लाइन पे बताया था, है ना, तो यहाँ पे लेकिन बुक में क्या दिया ऊपर ही है समान समाना सामने, लेकिन मैंने तीन कैटेगरी को एक में किया था, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप बिंदी लगा करके इसको सब शब्द को समझ सकते हैं, लेकिन सामने जब भी आप सब चिन्ह लिखेंगे तो लाइन पे लिखेंगे। ये लाइन पे क्यों लिखने को बता रहे हैं, आप जब आगे पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा कि लाइन पे मैंने क्यों किया था। ये स्वरलोप के नियम पढ़ते समय आपको समझ में आएगा, ठीक है। इसका सबब यह है कि वे सामने के, ये के का सब चिन्ह है, स र ज, तो सब यहाँ र के पहले उ की मात्रा है तो सु हो गया, र ज, सामने के सूरज की का सब चिन्ह है, ग हो गया र, माँ पे ई की मात्रा, गर्मी नहीं का सब चिन्ह, नहीं सह, बड़ा है ना तो सवृत्त है और ह भी है, सह सकते, ठीक, कोई दिक्कत। नेक्स्ट और लास्ट देखिए, यहाँ देखिए स हो गया, न हो गया, फिर स हो गया, फिर र हो गया, र के पहले आ की मात्रा लगी है तो ये स का मात्रा यहाँ लग गया, तो क्या हो गया स न स आ र, संसार।
संसार के स पे आ की मात्रा, सा फिर र पे ए की मात्रा, सारे, ठीक है ना। संसार के सारे, ये क्या है, स फ पे आ की मात्रा, सफा, ख, उसके बाद ना, सफा खना, सॉरी यहाँ पे शब्द गलत हो गया है, आ की मात्रा भी होना चाहिए तभी ना यहाँ पे शफा खाना होगा। शफा खाना एक शब्द है, शफा खाना, ठीक। संसार के सारे शफा खाना, स पे देखिए, सॉरी सवृत्त है, स हो गया, र पे चांद है, र पे चांद का चांद बिंदी है और आ के स्थान पे है, पहले स्थान पे है, तो क्या हो जाएगा, र पे आ की मात्रा और चांद बिंदी, क्योंकि सर्कल बना है मात्रा के स्थान पे। सरा ये सराय हो गया, संसार के सारे शफाखाना सराय, स हो गया। अब यहाँ पे देखिए क के पहले यहाँ पे मात्रा लगा है, है ना, लेकिन ये हल्के डैश के साथ लगा है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, हल्का डैश है, ठीक है ना। तो क्या है, स पे अंक की मात्रा लगेगी, दूसरे स्थान पे हल्का डैश अंक की मात्रा है ना। सराय संकट, संकट को का ये शब्द चिन्ह है। सराय संकट को, छ हो गया, ड़ हो गया, आ की मात्रा, यहाँ पे देखिए ड़ के पहले उ की मात्रा है, तो छ पे उ की मात्रा हो जाएगी, छु ड़ा, फिर न पे ए की मात्रा, छुड़ाने, छुड़ाने के वास्ते, व आ की मात्रा, वा धस ते त पे ए की मात्रा, वास्ते बने, ब फिर न पे ए की मात्रा, बने, उल्टा देखिए हैं, ठीक। ये आपका अभ्यास-19 कंप्लीट हो गया, ठीक है। जो लोग भी इसको अनुवाद किए होंगे, अभ्यास किए होंगे, उनको कहीं भी कोई दिक्कत अगर आ रही होगी तो इससे आप कंफर्म हो गए होंगे कि हाँ ये शब्द कौन सा है, ठीक है ना। और जिन्होंने अभी तक इसका अभ्यास नहीं किया है तो इसको आपने अच्छे से देखा है, इसको समझेंगे कैसे कैसे मैंने किया है, किस तरह से सब चिन्ह का यूज़ किया गया है, किस तरह से मैंने इसका अनुवाद किया, उसको आप समझने की कोशिश करेंगे। एक बार फिर से उसको अनुवाद करेंगे, समझ में आ जाएगा। अगर कहीं दिक्कत होगी तो कमेंट बॉक्स आप ही के लिए बना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, इसका आपको सोल्यूशन दिया जाएगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।